Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम आपको कराएंगे class twelve chapter one relation and function miscellaneous exercise का question number sixteen and seventeen और एटीन और नाइनटीन, चार question इस वीडियो में हम आपको कराएंगे। तो फर्स्ट क्या है, सिक्सटीन question. लेट ए है हमारे पास वन टू थ्री का set, then number of relations, ठीक है, containing one two and one three which are reflexive symmetric but not transitive, ठीक है। और ये हमारे पास ऑप्शन है, ए ऑप्शन में वन है, बी में टू है, थ्री में, सी में थ्री है और डी में फोर है। तो देखो पहले आपको बताना चाहिए कि रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव क्या होता है। रिफ्लेक्सिव क्या आएगा, जिसमें ए ए बिलोंग करेगा हमारे पास रिलेशन से और ए बिलोंग होना चाहिए सेट से, ठीक है। ए बी बिलोंग करेगा रिलेशन से और बी ए रिलेशन से बिलोंग करेगा। ट्रांजिटिव में ए बी रिलेशन से बिलोंग करेगा, बी सी रिलेशन से बिलोंग करेगा और ए सी बी रिलेशन से बिलोंग करेगा, ठीक है। तो देखो सेट ए क्या है, वन टू थ्री, ठीक है। अब इसके जो पॉसिबल वो होंगे हमारे पास रिलेशन, वो क्या होंगे, देखो ए क्रॉस ए, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं ए क्रॉस ए में जो भी पॉसिबल होंगे रिलेशन में one one, one two, one three, two one, two two, two three, three one, three two, और क्या हो सकता है थ्री थ्री। ये हमारे पास ए क्रॉस ए में मिलेंगे, ठीक है, रिलेशन के अंदर। अब देखो हमें question में बोला है containing one two and one three, तो यहाँ पे चेक करते हैं क्या होना चाहिए, reflexive, symmetric but not transitive होना चाहिए। तो रिलेशन यहाँ पे बनेगा, देखो रिफ्लेक्सिव के लिए क्या लेंगे, वन वन लेंगे, टू टू लेंगे और क्या लेंगे, थ्री थ्री लेंगे। ये हो गया रिफ्लेक्सिव के लिए। अब ट्रांज ओ, सॉरी सिमेट्रिक के लिए क्या होना चाहिए, जैसे वन टू ले लिया, वन टू तो इसने बोला वन टू लेना है आपको, तो और क्या लेना पड़ेगा, टू वन भी लेना पड़ेगा सिमेट्रिक के लिए, तभी हम कहेंगे ये सिमेट्रिक है, ठीक है। और क्या बोला इसने, वन थ्री भी लो आप, तो वन थ्री लेंगे तो थ्री वन भी लेना पड़ेगा, वन थ्री और थ्री वन, ठीक है। तो ये बन गया हमारे पास रिलेशन।
तो ये तो आपने देख लिया कि ये रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, लेकिन ट्रांजिटिव नहीं है ये। देखो क्यों नहीं है, एग्जाम्पल ले लो आप यहाँ से थ्री वन का ले लो, जैसे थ्री वन हो गया ए ए रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है। तो बी सी यानी कि वन और वन के साथ टू, ठीक है, तो वन टू भी रिलेशन से बिलोंग कर रहा है, ये हो गया बी सी। अब क्या है और रिलेशन से बिलोंग करना चाहिए, ए सी और रिलेशन से हमारे पास बिलोंग करना चाहिए। तो ए सी क्या होएगा, देखो ए क्या है, थ्री है, ठीक है, बी सी, सी क्या है, टू है, तो देखो थ्री टू है इसके अंदर कहीं पे भी रिलेशन के अंदर नहीं है ना, तो मैं आप लिखेंगे थ्री टू Not belong to relation, so this is not transitive, ये आप लिख देना यहाँ पे, ठीक है। तो ये पता चल गया आपको ये कि रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, बट नॉट ट्रांजिटिव। ये इसने बोला है कि हमें दिखाओ which are reflexive, symmetric but not transitive. तो इसका क्या ऑप्शन हो जाएगा, वन ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है, एक ही ऐसा यहाँ पे रिलेशन बनेगा जिसके अंदर ये क्या होगा, रिफ्लेक्सिव होएगा, सिमेट्रिक होएगा, लेकिन ट्रांजिटिव नहीं होएगा। तो अब चलते हैं question नंबर 17 पे।
तो question नंबर 17 में देखो क्या बोला है, let A 1 2 3 the number of equivalence relations containing 1 2। Equivalence relation क्या होता है, जिसमें तीनों रिफ्लेक्सिव भी, सिमेट्रिक भी और ट्रांजिटिव भी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे दो ऐसे रिलेशन बन सकते हैं जिसमें दोनों पॉसिबल होंगे। पहले तो आपको पता है कि जो ये 1 2 3 है इसमें रिलेशन में क्या क्या वैल्यू आएंगी, तो इसकी क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे ए इंटू में ए, जो हमारे पास ये ए है इस क्या करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे। तो पॉसिबल जो आएंगे वो आपको पता है, पिछले question में भी हम लिख चुके हैं, 1 1 1 2 1 3 2 1 2 2 3 2 3 3 1 3 2 और 3 3। तो यहाँ से दो रिलेशन बनाएंगे। फर्स्ट क्या बनेगा, 1 1 2 2 3 3 1 2 और 2 1। ये रिलेशन क्या है, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है, ठीक है। इसने क्या बोला, 1 2 होना चाहिए तो 1 2 है हमारे पास, अगर 1 2 लोगे तो 2 1 भी लेना पड़ेगा, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। अब चलते हैं आगे, दूसरा रिलेशन क्या बनेगा, 1 1 का, 1 2 का, 1 3 का, 2 1 का, 2 2 का और 2 3 का, 3 3 का, 3 1 का और 3 2 का, ठीक है। ये बनेगा हमारे पास सेकंड रिलेशन। 1 2 है इसमें, बिल्कुल है, 1 2 है, 1 2 है तो 2 1 भी होएगा। तो ये भी हमारे पास क्या है, रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है, क्लियर है। तो इसका क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। 2 के अलावा इसके नहीं बनेंगे ऐसे रिलेशन। तो ये था question नंबर 17। अब चलते हैं question नंबर 18 की तरफ। तो अब देखिए question नंबर 18 क्या है, let function R to R be the signum function defined as. Signum function क्या होता है, जिसमें कंडीशन गिवन होती है। अब इसमें कंडीशन क्या है, एफ ऑफ एक्स है, अगर एक्स बड़ा होगा 0 से तो 1 रिजल्ट देगा, अगर एक्स इक्वल्स टू 0 होगा तो 0, और एक्स छोटा होगा 0 से तो माइनस वन। अब जी फंक्शन है R to R be the greatest integer function given by g of x equals to में एक्स, ठीक है। वेयर जो ये एक्स बंद है ब्रैकेट के अंदर is greatest integer less than और equal to x, then does F O G यानी कि fog and G O F gof coincide in 0 और 1। अब देखो यहाँ पे 0 के सामने क्या है, ओपन ब्रैकेट, और यहाँ पे ये क्लोज ब्रैकेट, ब्रैकेट है। इसका मतलब क्या है, जो एक्स की वैल्यू होएगी वो क्या होएगी, जीरो से जीरो इसमें इंक्लूड नहीं होएगा, ठीक है। जो एक्स की वैल्यू होएगी उसमें जीरो इंक्लूड नहीं होएगा, यानी कि जीरो से बड़ी होएगी और लेस देन और इक्वल्स टू में वन होएगी, ठीक है। यहाँ पे ये एक्स की वैल्यू होएगी, वन हो सकता है उसके अंदर, लेकिन जीरो इंक्लूड नहीं होएगा। तो अब आगे देखो, जी ओ एफ फाइंड करेंगे पहले। क्या होता है, एफ को पुट किया है हमने जी के अंदर, तो एफ को पुट कर दिया जी के अंदर। अब देखो एक्स की से क्या लेंगे, वन लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जीरो से ग्रेटर होएगा एक्स की वैल्यू, जीरो नहीं हो सकती, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लेंगे, जीरो से बड़ी यानी कि वन, ये केस लेंगे। तो जी ये आ गया एफ ऑफ वन, यहाँ से आ जाएगा जी ऑफ वन, और ये आ जाएगा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन वन, और ये आ गया वन, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास जी ऑफ एफ। अब क्या फाइंड करेंगे, एफ ओ जी यानी कि फोग। तो एफ ऑफ जी में क्या होएगा, दो कंडीशन बनेगी। इसका मतलब क्या होता है कि हमने जी फंक्शन को एफ में पुट किया। अब दो कंडीशन क्या बनी, देखो फ-, नीचे वाले देखो, F of one equals to में वन, अगर एक्स वन होएगा तो क्या होएगा, एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो यहाँ पे जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, वन आएगा। देखो एक्स ग्रेटर देन जीरो तो हम ये, ये वाला यूज करेंगे, ठीक है, वन वाला। तो एफ ऑफ वन यानी कि वन ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या देगा, वन ही देगा। अब यहाँ पे देखो एक्स क्या है, जीरो और वन के बीच में है, जीरो और वन के बीच में है तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या होएगा, जीरो होएगा। तो जीरो वाला केस होएगा, उसमें क्या होगा, जीरो के इक्वल होगा ये, ठीक है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि जो गोफ नॉट इक्वल्स टू में फोग है, नॉट इक्वल्स टू में फोग, क्योंकि देखो अलग अलग कंडीशन पे अलग अलग वैल्यू दे रहा है, किसके अंदर, फोग के अंदर और गोफ के अंदर। क्लियर है यहाँ तक, बिल्कुल क्लियर है। तो हम यहाँ पे नीचे लिख देंगे no fog and gof does not, does not coincide in zero और वन, ठीक है। ये हो गया हमारे पास question नंबर एटीन। अब देखते हैं question नंबर नाइनटीन क्या है। question नंबर नाइनटीन देखो, number of binary operation on the set A B R, ये हमें यहाँ पे बताना है। तो देखो नंबर ऑफ बाइनरी ऑपरेशन कैसे होते हैं, क्रॉस प्रोडक्ट करके, ए क्रॉस ए, तो ये क्या रिजल्ट देता है, ए रिजल्ट देता है, ठीक है। अब हमने ए के बाइनरी वो निकालने हैं क्या, ऑपरेशंस, तो कैसे करेंगे, ए क्रॉस ए, ठीक है। अब ए हमारे पास क्या है, ए बी, लेट कर लिया हमने ए इक्वल्स टू में सेट ए बी, ठीक है। अब इसके बाइनरी ऑपरेशन निकालेंगे, ए क्रॉस ए करेंगे, तो ए क्रॉस ए करते हैं तो देखना ए इक्वल्स टू में ए बी क्रॉस में ए बी। अब पॉसिबल क्या होंगे यहाँ पे, पॉसिबल आउटकम देखना। अब जो जो यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट करके आएंगे उनको हम यहाँ पे लिख देंगे, तो यहाँ पे यहाँ से आ जाएगा A A A B B A, ठीक है, और बी बी, ये क्रॉस प्रोडक्ट करके बाहर आएंगे। तो इसके फंक्शन के अंदर लिखेंगे ए, ठीक है, A B, B A, B B और ए बी। किसके साथ रिलेशन है? ए के साथ है। क्लियर है यहाँ तक? बिल्कुल क्लियर है। अब देखेंगे इसको किसके हेल्प से, एरो डायग्राम की हेल्प से, ठीक है। तो यहाँ से साइड में ही देख लेते हैं। अब यहाँ पे एरो डायग्राम में जो क्या है ये डोमेन है, ये क्या है, कोडोमेन है, यानी कि ए और बी हमारे पास रिजल्ट आ रहा है। यहाँ पे ए ए, ए बी और बी ए और बी बी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो पॉसिबल यहाँ पे केस कितना बन सकता है एक डोमेन के लिए। एक डोमेन दो के साथ रेंज बना सकता है? नहीं बना सकता, लेकिन दो, दो के साथ पॉसिबल है उसके, यानी कि चांस है, चाहे तो ए के साथ बनाएगा चाहे फिर ए बी के साथ बनाएगा। तो चांस कितने हैं यहाँ पे ए ए के दो, ऐसे ही ए बी के भी दो, बी ए के भी दो और बी बी के भी दो। अब यहाँ पे क्या निकाला, नंबर ऑफ बाइनरी ऑपरेशन कैसे निकालते हैं, इन सब की प्रोडक्ट करके, यानी कि टू की पावर फोर इक्वल्स टू में सिक्सटीन। तो आ गया हमारे पास option number B. I hope आपको अच्छे समझ में आ गया होगा ये question भी। तो ये थे हमारे पास question number 16, 17, 18 और 19। आई होप आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर अभी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अदरवाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching, have a nice day.